बिसमिल्ला रख्मार रखीम, असलाम अलेकम वियोर्स, आज मैं आपको पास्ता की रेसिपी बताती हूँ वाइट सास के साथ, जिसमें ये चिकन ये यूज हो रहे है, तकरीबन डेट पॉग, ये तीन टेबल स्पून है, मैदा, नमक, एक टी स्पून, और ये औरेगानो, ए मैं आपको इसका त्यारी बताती हूँ, सबसे पहले हम चुले जलाएंगे, उसमें हम 3 टेबल स्पून या 2 टेबल स्पून मक्कन के डालेंगे, करीबन 2 टेबल स्पून, मेरा मक्कन मेरा मेल्ट हो रहा है, इसमें हम चिकन डाल दूँगी, इस चिकन को मैं अच्छा सा भूलूँगी, ठाइ करूँगी चिकन अच्छा सा पक जाएगा, पर मैं इसमें मसाले डालूँगी कलर चेंज होगा तो पर मैं इसमें मसाले डालूँगी यह जब इसके कलर चेंज हो जाएगा, अब इसको थोड़ा सा पकाऊँगी यह देखे तकरीबन इसका कलर चेंज हो गया, अब मैं इसमें यह कुटियू लाल मिर्श डालूँगी थोड़ी सी, यह आफ टीस्पून इसमें डालूँगी नमक भी 1-2 टीस्पून में डालूँगी इसमें और यह कुटियू लाल मिर्श बी में 1-2 टीस्पून डालूँगी इसको अच्छी तरह हम पका लेंगे इसमें, आप इसमें लालूटू भी ओस कर सकते हैं, लेकिन रज़नाइν भी मिर्श पर्सा से त्होड़ी तरहुत उच्छ अच्छा था, निदो का लमग है बस इसका color नहीं change करना, सर्फ इसका पानी फुष करना है और ताके इसमे ये flavor आ जाए मसालों का, इसको इतना ही पकाना है, अब मैं चुला बन कर दूँगी और मैं फिर white sauce की तियारी करूँगी, ये इसमें बटर डाली हूँ, मैं white sauce, white sauce बनाने के लिए, ये तू टेबल स्प और इसमें मैं मैंदा एट कर रही हूँ, तीन टेबल स्पूम इसको पकाएंगे, अच्छी तरह से पकाऊँगी इसको, उस वक्त जब इसमें कुश्पू आ जाएगी और बस मैं चूला बन करके इसमें डूट डालूँगी बस ये हो गया, अब इसमें मैंदूर डालूँगी तुचूला बंद करते थे ये तकरीबन एक किलो का पैकेट है मेरे पास, आप खुला दूद भी यूज़ कर सकते हैं सुच्छा करें, ये तक इसमें बुटिया ना बनें इसमें बुटिया ना बनें इसमें चलारीन बिस्क आतीए, इसमें जो मैदा है वो समल जाए अच्छी तरह से भाल हो जाज़ा पिर मेचूला दोबारा से गला भी यह ब मेचूला जला दूगी और फिर मेचूला पताऊंगी जब यह गाड़ा हो जाएगा पिर मेचूला बाकी की चीज़ा अट करूगी देखें मैदा इसमें बिल्कुल हाल हो गया कोई इसमें मैदा है बिल्कुल हाल हो गया बीच में आप यह थोड़ा सा जब पकेगा तो इसमें बाकी की मसाले डालूँगी अब थोड़ा सा थीक हो रहा है अब मेच में यह बाकी मसाले डालूँगी जिनमें यह काली मर्च एक टी स्पून है नमक में हाफ टी स्पून में डाल रही हो क्योंकि पहले भी नमक डाला हुआ चिकन में और यह खुटी लाल मर्च है हाफ टी स्पून और यह और इकानवे हाफ टी स्पून इसको मिक्स करें अच्छी तरह से अब यह गाड़ा होगा तो मैं इसमें चिकन और पास्ता डालूँगी यह काफी गाड़ा हो चुक है अब मैं इसमें चिकन एट करूँगी यह जो मैंने बना के रखा था आपके सामने यह मैं आट करूँगी इसमें और फिर मैं यह पास्ता डालूँगी यह इसमें मैं पास्ता एट कर दीऊ यह अब इसमें को मिक्स करें इसको अच्छी तरह से थोड़ा सा इसी और पकने दे बस थोड़ा सी गाड़ा होगा तो इसको बस उतार देंगे यह बहुत टेस्टी होता है और इसे आप गरम गरम सर्व करें अपने बचे बचे आपके बहुत शोग से खाएंगे इसे आप उपर से चीज डाल के बेक भी कर सकते हैं लेकिन यह ज्यादा तर इसी तरह खाया जाता है यह मैं इसमें चीज थोड़ी सी उपर से डाल रही हूं और मैं इसी के बीच में मिक्स कर दूंगी पेसे बिच में मी स्कुन हे चीज जाएं इसे में बेख बेख आनदा के बेख कर सकते हैं रंग अब जान बूढ़े हैं मैं इसे यहीं बेख डाल रही हूं बोहत अच्छा टेस्ट आयाए गा इसे जरूर प्रें ऑपने गर में मैं अभी आपको इसे dish out करके भी दिखाऊंगी यह देखें यह काफी गाड़ा हो चुका है आपको नजर आ रहा होगा और बहुत टेस्टी होगा अभी मैं आपको इसे dish out करके दिखाऊंगी यह पास्ता मैंने dish out कर दी है यह देखें, यह इसकी लुक काई है, आप इसे गर में जुरू ट्राइ करें, यह बहुत टेस्टी होगा, मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, थेंक्यू